दोस्तों, आज लॉन्च हो चुका है Realme 12X India के अंदर सिर्फ 12000 का। तो इस वीडियो में हम इसका कंपैरिजन करेंगे Realme 12X जो आपको मिलेगा दोस्तों 12000 का मोटो के G34 5G के साथ, जो कि आपको मिलता है दोस्तों 1000 सस्ता, और 12000 का भी आपको इसका ये वेरिएंट मिल जाता है जो कि आपको मिलता है आठ एक सौ अट्ठाईस। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जानेंगे इस वीडियो में इन दोनों स्मार्टफोन्स में आपके लिए बढ़िया कौन सा रहेगा। तो दोस्तों सबसे पहले तो Moto G34 आपको दो वेरिएंट्स में मिलता है, चार एक सौ अट्ठाईस ग्यारह हज़ार का और आठ एक सौ अट्ठाईस मिलता है बारह हज़ार का। लेकिन उसका चार एक सौ अट्ठाईस आपको बारह हज़ार का मिलेगा और आठ एक सौ अट्ठाईस तो पंद्रह हज़ार का है, साढ़े चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार। तो जितने में Realme 12X जो है दोस्तों आपको बारह हज़ार में चार एक सौ अट्ठाईस मिलता है, चार जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ, ये आपको आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ मिल जाता है। तो रैम और स्टोरेज आपको रेट के हिसाब से Moto G34 के अंदर ही बढ़िया दी गई है। तो दोस्तों सेम रेट में अगर देखा जाए तो बारह हज़ार में दोनों स्मार्टफोन्स आपको मिलते हैं, लेकिन वो मिलेगा चार जी बी रैम के साथ और ये आपको मिल जाएगा बारह हज़ार में दोस्तों आठ जी बी रैम के साथ। बाकी स्टोरेज दोनों में बराबर है one twenty eight G B. इसके अलावा दोस्तों मोटो के अंदर आपको इसके अंदर दी गई है I P S H D plus display one twenty hertz के रिफ्रेश रेट के साथ। तो डिस्प्ले की क्वालिटी इसकी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन जो है दोस्तों एच डी प्लस डिस्प्ले, लेकिन ये चीज़ आपको जो है दोस्तों Realme 12X में ज़्यादा अच्छी मिलती है। उसके अंदर आपको I P S full H D plus display मिलती है वन ट्वेंटी हर्ट्स के रिफ्रेश रेट के साथ। तो स्मूथनेस जो है इसके अंदर भी बढ़िया है, कलर्स वगैरह इसके भी अच्छे ही हैं, लेकिन दोस्तों 12X के अंदर आपको जो है दोस्तों रेजोल्यूशन ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, उसमें फुल एच डी प्लस display, तो इससे ज़्यादा बेटर आपको जो है इसके अंदर आपको क्वालिटी मिल जाती है। तो ये चीज़ मोटो के अंदर डाउन है, मतलब एक चीज़ में जो है ये अच्छा है और एक चीज़ में वो अच्छा है। इसके अलावा दोस्तों इसके अलावा जो और चीज़ें जो आपको मिलती हैं वो किस चीज़ के अंदर जो है कौन सा फ़ोन ज़्यादा बेटर है, तो इस फोन के अंदर आपको दोस्तों Moto G34 में वीगन लेदर फिनिश में डिजाइन दिया गया है। तो इसके अंदर आपको डिजाइन की क्वालिटी इस तरीके से मिलती है, थोड़ा सिंपल है ये, लेकिन क्वालिटी बढ़िया है। और और दूसरी तरफ जो है ना दोस्तों आपको Realme 12X के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिजाइन मिलता है, लेकिन देखने में वो बहुत बढ़िया है। तो अगर आपको डिजाइन की क्वालिटी बहुत बढ़िया चाहिए, थोड़ा मतलब लंबा चलाना है फोन और स्क्रैचेस बिल्कुल भी ना आए, तो ये ज़्यादा बढ़िया है। और वैसे Realme 12X भी डिज़ाइन की क्वालिटी को लेकर बढ़िया ही है, उस पर भी स्क्रैचेस एकदम नहीं आएंगे, तो ज़्यादा बेटर वैसे 12X है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर भी आप जो है फाइव जी के सिम लगा सकते हैं दो आप, तो आपका जो ये भी फाइव जी फ़ोन है और 12X भी आपको फाइव जी फ़ोन मिलता है। तो इस चीज़ में तो आपको बिल्कुल भी डिफरेंस नहीं मिलता, दोनों फ़ोन फाइव जी हैं। टाइप सी पोर्ट दोनों के अंदर आपको मिल जाता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों के अंदर साइड में है, तो पावर के बटन के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको जो है यहाँ पे कुछ इस तरीके से पैटर्न देखने को मिलता है साइडों से। बात करें दोस्तों और दूसरे Features की, तो दोस्तों इसके अंदर आपको मिलती है बैटरी पाँच हज़ार एम एच की और इसके अंदर आपको चार्जर मिलता है बॉक्स में Moto G34 के साथ बीस वॉट का। लेकिन दोस्तों दूसरी तरफ Realme 12X के अंदर आपको जो है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है और चार्जर मिलता है बॉक्स में पैंतालीस वॉट का। तो चार्जिंग स्पीड जो है उसके अंदर आपको और बढ़िया देखने को मिल जाएगी। तो चार्जर को लेकर दोस्तों Realme 12X ज़्यादा बेटर है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा मिलता है Moto G34 में और उसके अंदर भी आपको फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा मिलता है। परफॉर्मेंस वैसे Realme 12X के अंदर भी आपको बढ़िया मिल जाएगी और इसका भी कैमरा मुझे काफ़ी बढ़िया ही लगता है। तो कैमरे को लेकर दोनों स्मार्टफोन्स जो है दोस्तों काफ़ी अच्छे हैं, आप दोनों में से कोई से भी चूज़ कर सकते हैं। बाकी दोस्तों बात करें प्रोसेसर को लेकर, तो इसके अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 695 और इसके अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 6100 प्लस प्रोसेसर। तो दोस्तों परफॉर्मेंस में भी जो है दोस्तों Moto G34 भी काफ़ी बढ़िया ही है, इसके अंदर भी आपको दिक्कत नहीं होगी। अगर आप एक थोड़े बहुत हैवी यूज़र हैं तो परफॉर्मेंस रेट के हिसाब से इसमें भी बढ़िया मिल जाती है। और दूसरी तरफ दोस्तों Realme 12X के अंदर भी आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है काफ़ी बढ़िया ही मिल जाएगी, उसके अंदर भी आपको प्रोसेसर काफ़ी अच्छा दिया गया है। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है बैटरी काफ़ी अच्छी दी गई है, इसी के साथ जो है परफॉर्मेंस दोनों में बढ़िया मिल जाएगी, फाइव जी फ़ोन है दोनों, ये सारी चीज़ें तो एक जैसी हैं। लेकिन Moto G34 आपके लिए बढ़िया रहेगा अगर आपको जो है दोस्तों इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस ज़्यादा बढ़िया मिलता है, स्टॉक एंड्रॉइड मिल जाता है, इसके अंदर आपको फालतू की एड्स वगैरह और फालतू की एप्लीकेशंस देखने को नहीं मिलती। अगर आपको ये चीज़ बढ़िया चाहिए यूज़र इंटरफेस तो आप इसको खरीद सकते हैं। दूसरा इसके अंदर आपको जो है दोस्तों रैम और स्टोरेज ज़्यादा दी गई है, मतलब उसमें भी आपको आठ एक सौ अट्ठाईस मिल जाएगा, लेकिन दोस्तों वो मिलेगा साढ़े चौदह पंद्रह हज़ार का, और इसका तो जो है दोस्तों बारह हज़ार का ही आपको मिल जाता है, और सेम रेट में उसमें चार एक सौ अट्ठाईस वाला वेरियंट है। तो रैम और स्टोरेज को लेकर और जो है दोस्तों ज़्यादा बढ़िया यूज़र इंटरफेस को लेकर Moto G34 आपके लिए बढ़िया रहेगा। और दोस्तों अगर आपको जो है मतलब डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी चाहिए, चार्जर ज़्यादा फास्ट चाहिए, तो आप सेम रेट में कम रैम के साथ जो है दोस्तों Realme 12X खरीद सकते हैं। उसकी भी सेल जो है आज से स्टार्ट हो जाएगी, तो उसको आप चेकआउट कर लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर मुझे वैसे दोनों ही स्मार्टफोन्स काफ़ी बढ़िया लगे, क्योंकि 12X भी काफ़ी अच्छा ही है, काफ़ी बढ़िया प्राइसिंग पर आया है। पहले जो है दोस्तों Realme 12, 12 प्लस तो अट्ठारह हज़ार, बीस हज़ार, सत्रह हज़ार पे पहुंच गए थे, लेकिन अब उसकी प्राइसिंग बहुत ही बढ़िया लगी मुझे, बारह हज़ार के आसपास ही आपको मिल जाता है। और ये तो है ही काफ़ी बढ़िया popular budget phone Moto G34। आपको दोनों में फिर भी कौन सा अच्छा लगता है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो शेयर कर दीजिए। बाकी दोस्तों मैं कोशिश करूंगा उसकी Unboxing करने की और साइड बाय साइड कंपैरिजन करने की भी इसके साथ, तो सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा चैनल को। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।